बिस्तर पर लेटे हुए घंटों हो चुके हैं, लेकिन नींद नहीं आ रही है, तो इधर-उधर करवटें बदलने की जगह आप इस टेक्निक को ट्राई करके देखिए। ये उन दोनों कारणों को दूर कर देगी जिसकी वजह से आपको नींद नहीं आ रही है। ये थकान हो सकती है या मन में बहुत ज़्यादा विचार हो सकते हैं। आप आराम से एक बार मुंह धोकर आइए और बिस्तर पर बैठ जाइए। अब अपने हाथों में लुब्रिकेशन के लिए कोई क्रीम या लोशन ले लीजिए, जो भी आपके फेवरेट है। कौन सी क्रीम है, लोशन है, तेल है, वो इम्पॉर्टेंट नहीं है। इम्पॉर्टेंट है ये टेक्निक। उस क्रीम को या जो भी आपने लुब्रिकेशन के लिए तेल घी लिया है, उसे अच्छे से अपने हाथों पर इस तरह से मसलना और उसके बाद आपको अपने हाथों में acupressure पॉइंट्स को प्रेस करना है। ये ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपके तनाव को तुरंत कम करेंगे, आपके थॉट्स को कम करेंगे और थकान को दूर करेंगे। तो सबसे पहले अपनी उंगलियों की मालिश करनी है। देखिए, आपकी जो उंगलियां हैं ना, ये आपके हाथ और पैरों को रिप्रेजेंट करती हैं। ये वाली जो दोनों उंगलियां हैं ये आपके हाथ हैं और ये जो दोनों उंगलियां हैं ये आपके पैर हैं। तो चाहे आपको हाथों में दर्द हो रहा है, कंधों में दर्द हो रहा है, पैर में, घुटनों में, जहाँ भी दर्द है, इन फिंगर्स की मसाज से वो दर्द तुरंत कम होता है। हाथों में जो नर्व एंडिंग्स हैं ना, वो आपके पूरे शरीर से जुड़ी हुई हैं। तो ये जो मसाज है ना, इसको आप हल्के से मत लीजिएगा, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। करते ही आपको इसका असर पता चलेगा। अगर आपको कंधों में, सिर में, गर्दन में कहीं दर्द है तो अपने अंगूठे की मालिश कीजिए। ये जो हिस्सा है ना, इसको आप अच्छे से मसाज कीजिए। अंगूठे के दोनों तरफ आपको मालिश करनी है। बहुत इफ़ेक्टिव है ये। दोनों हाथों में आप करके देखिएगा, ये इतना करते करते ही आपका पूरा शरीर जो है वो रिलैक्स हो जाएगा। इसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक acupressure पॉइंट और एक ब्रीदिंग टेक्निक। इतना करते करते आपको नींद आनी ही है, हंड्रेड परसेंट। लाखों लोगों ने इस टेक्निक को आजमाया है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स उन्होंने पाए हैं। नींद की गोलियां छूट जाती हैं। ये फिंगर्स की मसाज जब हो जाए, उसके बाद यहाँ उंगलियों के बीच में इन पॉइंट्स को आपको प्रेस करना है। अच्छे से टाइम लगाएं या आप लेट कर भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको बैठ के करना है। लेट कर आराम से इस तरह से आप मसाज करते रहें और शरीर में आ रहे रिलैक्सेशन को फील करें। लंबी गहरी सांसें लेते रहें और अनुभव करें कि जो आपके शरीर का दर्द है वो देखें कैसे धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। और जब आप रिलैक्स होंगे, आपका माइंड रिलैक्स होगा, तो नींद आनी ही है।
ये दोनों हाथों में आपको कर लेना है। आप कर रहे हैं ना अभी मेरे साथ? साथ में करेंगे तो आपको अभी इसका रिज़ल्ट पता चल जाएगा कि ये कितना थकान दूर करने वाली प्रक्रिया है। और थकान सिर्फ शरीर की नहीं, मन की थकान भी दूर होगी। तो आराम से जब तक आपको अच्छा लगे इन पॉइंट्स को प्रेस करना है। शरीर के पिछले भाग में यानी पीठ में कहीं दर्द है तो आप अपने हाथ के पीछे ये जो उंगलियों के बीच में आपको यहाँ ग्रूव जैसी नज़र आएंगी, उनमें आपको दबाव देते हुए प्रेस करना है। ये बहुत इफ़ेक्टिव है। जितने भी लोगों ने इसे किया है ना, बहुत कमाल के रिजल्ट्स मिले हैं। दोनों हाथों में आप इसे करेंगे, बहुत अच्छे। साइटिका का पेन है, कमर में दर्द रहता है, रीढ़ की हड्डी में कोई प्रॉब्लम है, वो सारी जो दर्द है ना वो इससे आपको दूर हो जाएंगे। और डेली करें आप इसको। और ऐसा नहीं है कि जिन्हें कहीं दर्द है या नींद नहीं आती उन्हें ही करना है, बाकी सभी लोग भी इसे करें तो आपकी जो पूरी रात की नींद होगी ना वो हीलिंग से भरी हुई होगी। जब तन और मन से रिलैक्स होकर हम सोते हैं ना तो वो नींद कमाल का असर दिखाती है हमारे शरीर पर। इतना हो जाने के बाद ये एक acupressure पॉइंट है हथेली के बीचों बीच। इसका सीधा प्रभाव आपके शरीर के साथ साथ मन पर पड़ता है। आप रिलैक्सेशन का अनुभव करते हैं दोनों हाथों में हथेली के बीचों बीच। जब ये कर रहे हैं, इस पॉइंट को प्रेस कर रहे हैं, आराम से आप आंखें बंद कर सकते हैं, लंबी गहरी सांसें ले सकते हैं। लंबी गहरी सांसें तो वैसे ही एक टॉनिक का काम करती हैं आपके शरीर के लिए। करें आप अभी, सांस भरें, सांस छोड़ें। डीप ब्रीदिंग आप दिन भर भी ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करें तो ये जो इस तरह की समस्याएं हैं ना वो वैसे ही आपसे दूर रहेंगी। ये हो गया, दो दो मिनट आप दोनों हाथों में इस पॉइंट को प्रेस करें। उसके बाद आप आराम से आंखें बंद कर लें और बेली ब्रीदिंग करनी है। बेली ब्रीदिंग आपको रेस्ट और डाइजेशन के मोड में ले जाती है, आपके शरीर और मन को शांत करती है। कैसे करना है, जब आप सांस भरेंगे तो पेट को पूरा फुलाएं, बहुत ज़्यादा प्रयास नहीं करना है, नेचुरली। देखिए जब शरीर में कोई चीज़ जाएगी तो पेट फूलेगा ना, शरीर फैलेगा, वही हमें करना है। सांस भरें, पूरा पेट फुलाएं, जितना लंबा गहरा सांस ले सकते हैं लें, और सांस छोड़ते हुए पेट को अंदर दबाना। सांस छोड़ें, बिल्कुल अंदर दबा दें पेट को, जिससे शरीर में जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो बाहर निकलेंगे और खून का दौरा जब बढ़ेगा इस तरह की डीप ब्रीदिंग होने से, तो पूरे शरीर में जो थकान है वो दूर होगी, रिलैक्सेशन आएगा, ज़्यादा ऑक्सीजन पहुंचेगी। जब आप बेली ब्रीदिंग करते हैं आपके ब्रेन को ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन मिलती है और बस यही आपके लिए एक ब्रेन टॉनिक का काम करता है। आपका मस्तिष्क शांत होते ही शरीर में फील गुड हार्मोन्स बहने लगते हैं और जो स्ट्रेस हार्मोन्स हैं उनका लेवल कम होने लगता है। चलिए अभी हम चार पांच बार इसे करेंगे। आप आराम से आंखें बंद कर लें, सांस भरें, सांस छोड़ें, पूरा शरीर रिलैक्स। एक और बार सांस भरें, सांस छोड़ें। सांस भरते हुए पेट को फुलाना, सांस छोड़ते हुए पेट को अंदर दबा देना। सांस भरें, सांस छोड़ें। हर सांस के साथ शरीर को ढीला छोड़ते जाएं। कंधे, हाथ, पैर, गर्दन, कमर, चेहरा एकदम रिलैक्स। सांस भरें, सांस छोड़ें। एक और बार सांस भरें, सांस छोड़ें। बस इसी तरह से सांसों पर ध्यान रखते हुए आप सांसें लेते रहें। आपको कब नींद आ जाएगी पता भी नहीं चलेगा। करके देखिए और अपना बहुत सारा ख्याल रखें।